अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं इरफान खान, आप तमाम का इस्तकबाल करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल में। हमारे तलबा के लिए जैसा हम वीडियो अपलोड करते हैं उसी का ये एक हिस्सा है। मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि हमारे तलबा के लिए जो स्कॉलरशिप जो पढ़ाया जाता है उनको स्कूल में, उसी का रिवीजन है ये, या रिपीट किया जाता है ताकि उनको ज़्यादा उनके फ़हम में आ सके। तो जो भी हमारे बच्चे देख रहे हैं जो 5वीं स्कॉलरशिप की तैयारी कर रहे हैं हमारी स्कूल के, या जो जहाँ तक भी ये वीडियो पहुँच रहा है, तो जहन में रखें हमारा आज का टॉपिक है, जैसा कि हमने पढ़ा है, हमने पढ़ चुके हैं हम क्लास के अंदर आदाद के जुज़ू ज़रबी, यानी कि आदाद के जो है आद और उनकी कसौटियाँ। तो हम एकदम शॉर्टकट में देखेंगे कि ताकि आपको समझने में भी जो आसान हो और लेंथी भी ना हो वीडियो। तो हमारे तमाम जो बच्चे जो ग्रुप पर डाला जा रहा है वीडियो लिंक के जरिए, वो पूरा देखकर उसको समझे और पूछे गए सवालात के वहाँ पर पोल के जरिए आपको जवाब देना है व्हाट्सअप ग्रुप पर। चले गए हम आज का जो हमारा पहला पॉइंट है वो है आदाद के जो है आद, आद यानी उसके टुकड़े, यानी कि हमने क्या पढ़ा कि जो तकसीम पजीर जो अदद होता है वो आद होता है। यानी कि मिसाल के तौर पर आद करते वक्त में जितने अददों से उसको तकसीम जाता है, जितने अददों से किसी अदद को अगर तकसीम पूरा मुकम्मल जाता है यानी बाकी सिफर रहता हो, तो वो तकसीम पजीर अदद है या फिर वो उसके आद है। मिसाल के तौर पे अगर मैं यहाँ ले लूँ एक मिसाल 16 इस अदद के हमने जैसा पढ़े कि 16 के आद कितने होंगे। अगर स्कॉलरशिप में ऐसा सवाल आता है ये आद पर, तो कैसा आता है कि 16 इस अदद के आद कितने होंगे, आद। अब 16 ये किसके किसके पहाड़े में आता है, इसलिए मैं कहता हूँ कि पहाड़े बहुत ज़रूरी है, निहायत ही अहम हिस्सा है। तो हमको देखना है, आपको भी पता है जैसा कि मैंने बताया कि 1 1 16 16, 2 अट्ठी 16 पूरा तकसीम हुआ। 3 के पहाड़े में नहीं आता, 4 चौक 16, उसके बाद में 8 के पहाड़े में आता है, 8 दूनी 16 और 16 एका 16। तो हमको क्या समझ में आया कि इसके कितने जो है आध हो गए, 5 आध हो गए। किसके, 16 इस अदद के जो है 5 आध हो गए। अब इसमें सबसे खास बात यह जहन में रखना है, किसी भी अदद का आध वो उससे बड़ा नहीं होता है और इसका सबसे छोटा जो आध होता है वो होता है 1, यानी एक ये किसी से भी तकसीम हो जाता है ना, सीधी सी बात है। तो किसी भी अदद का, जैसा कि 16 का सबसे बड़ा आध उससे बड़ा नहीं होता, आध के जब हम किसी अदद के आध करते हैं तो उससे बड़ा नहीं होता, क्योंकि आखिर में हम उसी को उसी से जो है उसी के पहाड़े में लेते हैं, जैसा मैंने यहाँ 16 एक का 16 लिया। लेकिन आध करते वक्त ये बात जहन में रखो कि शुरुआत छोटे से छोटे करनी है, यानी जैसा मैंने यहाँ 1 से किया, तो समझ गए होंगे तुम किसी अदद के आध या उसको कहते हैं हम तकसीम पजीर अदद, ठीक है। वो उस अदद के जो में आने वाले जो पहाड़े होते हैं या उस अदद से जो मुकम्मल तकसीम होते हैं जहाँ सिफर बाकी रहता है वो कहलाते हैं। हमने देखे, हम देखेंगे इसके बाद में और 2-3 मिसालें करके देखेंगे हम, ताकि अपने दिमाग में और भी बढ़ जाए, जैसे हमने करे ही है स्कूल में क्लास में। तो आज जिसको हम बोलते हैं, जिसको तकसीम पजीर अदद, जैसा कि 64 ये थोड़ा बड़ा है, लेकिन हमको शुरुआत यहाँ से ही करनी होगी। 1 से 1 64 64, 2 32 64 है ना, तकसीम करके देख सकते हैं हम। उसके बाद में 3 के पहाड़े में आता है क्या, 3 2 नीचे नहीं, 4 1 4, 4 के भी नहीं आता है, 6 के भी नहीं आता है, 7 के भी नहीं, 8 के 1 8 अट्ठी 64। उसके बाद में 9 के नहीं आता, 10 के, 11 के भी नहीं आता, 12 के भी नहीं आता, 12 सती 84 आता है, 12 छक्के 72, 12 पंजे 60 नहीं आता है, 13 के भी नहीं आता है, 14 के भी नहीं, उसके बाद में 15 के, 16 के, 16 चौक 64, ठीक है। उसके बाद में 32 के आता है, ठीक है, 32 दूनी 64 आया। आध करते जा रहे हैं हम उसकी, यानी 64 एक मैंने मिसाल जैसा लिया हूँ तो 32 हो गया। उसके बाद में और कौन से पहाड़ी में आता है 64, 64 एका 64, ठीक है। सबसे बड़ा आद जो है वही आदत जनरली होता है जो दिया हुआ है। तो 64 के कुल आद कितने हुए, 1 2 3 4 5 6, 6 आद हुए। अब सवाल कैसा आता है, मिसाल के तौर पर 12 इस अदद के सबसे छोटे और सबसे बड़े आद की ज़रब क्या हुई, एक मिसाल मैंने सवाल दिया हो। तो सबसे पहले हमको पता है सबसे छोटा आद ये एक ही होता है और सबसे बड़ा आद वही अदद होता है, क्योंकि वो आखिरी में हम लिख लेते, जैसा 12 के करते टाइम आखिर में क्या करेंगे तुम 12 एका 12, तो इनकी ज़रब क्या होंगी, जैसा मैंने वहां पर भी हल करके बताया। तो सवाल की नौइयत को समझना, इबारती सवाल को पढ़ना या कोई भी सवाल को समझना पहले बहुत जरूरी होता है। यानी सबसे छोटे और सबसे बड़े अदद की जमा पूछ सकता है, आद की ज़रब पूछ सकता है, तकसीम पूछ सकता है, नफ़ी पूछ सकता है। या ऐसा पूछ दिया जैसा कि मैंने यहां दे दिया आपको 18 इस अदद के आद के तीसरे और चौथे, 18 इस अदद के तीसरे और चौथे अदद की जो है तकसीम पजीर के आद में जो अदद आते हैं उनकी ज़रब क्या होंगी। तो 18 शुरुआत कहाँ से करते हैं हम, वहाँ हमको वक्त होता है तकसीम, जैसा कि हम पहले चेक करके देख लेने का, 1 18 18, 2 9 18, 3 6 18, 6 तिया 18, 4 के 5 के बारे में 18 नहीं आता है। उसके बाद में 6 के बाद 7 8 9, 9 दूनी 18, 12 10 के नहीं आता, 11 के नहीं, 12 के, डायरेक्ट 18 के पहाड़ी में आता, 18 का 18। सवाल है इसके चौथे और पांचवें अदद का की ज़रब या तकसीम या जो भी होगा क्या होंगी, 6 6 और 9 की, इनकी 6 9 54। <clears throat> समझे। सवाल की नौइयत ऐसी भी हो सकती है कि चौथे और पांचवें अदद की 18 इस अदद के चौथे और पांचवें आद वाले अदद की ज़रब करने के बाद में दहाई के मकाम पर कौन सा अदद आता है, तो 6 9 54 और दहाई के मकाम पर क्या आया, 5 आया। या उसकी कीमत पूछ सकता है कि दहाई वाले अदद की मकामी कीमत कितनी है, तो 50 बोल सकते हैं हम। या उसकी दर्शनी कीमत भी पूछ सकता है। सवाल की नौइयत कुछ भी हो सकती है, सवाल समझना, हमारे जो बच्चे देख रहे हैं उनको मैं हजार बार बोला हूँ यही चीज, सवाल को समझने की कोशिश करो, चलेगा। उसके बाद में ये हो गए आद, अब तुम किसके भी आद बना सकते हैं, है ना। तो आद हमको समझ में आ गया मिसालों से भी और वजाहत के जरिए भी। उसके बाद में हमारा अगला जो पॉइंट है वो है कसौटियाँ, ठीक है, कसौटियाँ, अददों की कसौटियाँ, ये बहुत अहम टॉपिक है और ये समझना भी है। हमारे जो सब्सक्राइबर देख रहे हैं उनके लिए भी ये चीज़ें फ़ायदेमंद है, लेकिन अपनी जनरली हो चुकी होती है। तो कसौटियों में हमारा सबसे पहली जो कसौटी थी आप लोगों को बताया मैंने, दो की कसौटी। सबसे पहले दो की कसौटी, दो की कसौटी यानी जिस कीमत के या जिस अदद में, जिस कोई भी अदद हो दिया हुआ कोई भी अदद कसौटी पर सवाल आता है, इसको वेटेज 20% है। अभी जो अपना हिस्सा चल रहा है स्कॉलरशिप में 20% जो है वेटेज है, यानी 50 क्वेश्चन अगर मैथ्स के हैं तो 50 दूनी 100 मार्क यानी 20% यानी उस पर 5 सवाल जो है पूछे जाते हैं, ठीक है, यानी एक क्वेश्चन को 2 मार्क होते हैं। तो अपना जो हिस्सा चल रहा है उसको 20% वेटेज है। तो 2 की कसौटी, अब 2 की कसौटी के साथ जिस अदद के इकाई के मकाम पर 0, 2, 4, 6, 8 इनमें से कोई भी अदद हो तो वो अदद 2 से मुकम्मल मुकम्मल तकसीम होता है। ये हम देख चुके हैं, ये जो हमारा बार बार आपके सामने लाना है उसको समझ लेना। अब सवाल क्या होगा कि भाई मंदरजा ज़ैल 4 ऑप्शंस में से या मंदरजा ज़ैल 4 मुतबादिलात में से कौन सा अदद 2 की कसौटी में बैठता है। यहाँ पर अगर मिसाल के तौर पे 3 अलग दिया और चौथा दे दिया 49,384, तो आपके इकाई के मकाम पर क्या है, 4 है, यानी कोई हल करने की जरूरत नहीं, सीधा सीधा, क्योंकि इससे हटकर ही देगा वो, ठीक है। इकाई के मकाम पर 4 था 0 2 4 6 8 में से, या फिर ऐसा दे दिया 397, ये अदद जो है 2 की कसौटी में बैठता है क्या, तो 397 नहीं बैठ सकता क्योंकि इकाई के मकाम पर 0 2 4 6 8 में से कोई एक अदद होना जरूरी है। तो जिस अदद के इकाई के मकाम पर 0 2 4 6 8 इनमें से कोई भी अदद होगा वो 2 से पूरा पूरा तकसीम होता है, यानी उसको 2 की कसौटी लागू होती है। कोई भी अदद रहने दो, फिर वो 79,856 इतना बड़ा अदद तकसीम करके देखने का क्या नहीं, 2 की कसौटी याद हो गई, खत्म, चलेगा। उसके बाद अपना है 3 की कसौटी पर ध्यान देना है तुमको, इसके बाद के पूरे कसौटियों पर। 3 की कसौटी, ओके, 3 की कसौटी की तारीफ क्या बोले थे आपने, किसी अदद के तमाम, किसी अदद के जो है तमाम हिस्सों की जमा, किसी अदद के तमाम हिस्सों की जमा वो 3 से पूरी पूरी अगर तकसीम होती है तो वो अदद जो है 3 की कसौटी में बढ़ जाता है, यानी वो 3 से मुकम्मल तौर पर तकसीम होता है। जैसा कि 453 ये अदद 3 से तकसीम होता है क्या मुकम्मल तौर पर, तो ऐसा सवाल रहे बात, हम क्या इसको तकसीम करके देखेंगे? नहीं। किसी अदद के तीनों अददों की जमा 4 जमा 5 जमा 3, 4 और 5 9 और 3 12, हमको पता है 12 ये आता है, तकसीम होता है, 3 चौक 12, तीनों अददों के जमा की, तीनों अददों की जो जमा आएंगी वो जो है 3 से अगर तकसीम होती है तो वो 3 से पूरा पूरा मुकम्मल वो अदद 453 जो है तकसीम होता है। प्रैक्टिकली अगर बात करेंगे तो देख लेंगे एक बार कंफर्म करके हम, 3 एका 3 बचा 1, 3 पंजे 15 बचा ये 3, 3 एका 3, 151 दिया 453, चले गए 151 हमारा जवाब आया, ठीक है। 3 एका 3, 3 पंजे 15, 3 एका 3 और 1 4 आया, ये है। तो किसी अदद के, अब यहाँ पर मैं बहुत सी मिसालें दे सकता, मिसाल के तौर पे बोल दिया 4657, ये 3 से तकसीम पजीर अदद है क्या, तो यहाँ इकाई का मकाम नहीं देखने का, पहले सबकी जमा कर देंगे, 4 और 6 10 और 5 15 5 20, 20 और 2 22, 22 ये 3 से तकसीम हो सकता है क्या, तो ये अदद 3 की कसौटी में नहीं बढ़ता है, ये तकसीम नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर मैंने दे दिया अगर यहाँ पर 634, तो देखने है हमको क्या 3 की कसौटी में बढ़ता क्या, 6 और 3 9, 9 और 4 13, 13 नहीं आती 3 के पहाड़े में, यानी ये भी अदद नहीं बढ़ता। लेकिन ये 2 के कसौटी में बढ़ता है क्या पूछा तो बढ़ सकता है क्योंकि इकाई के मकाम पर 4 है, समझे। तो हमको क्या देखना है, हमको क्या देखना है कि कसौटी कैसी होती है वो समझना जरूरी है। चलेंगे अब है अगली 4 की कसौटी।
4 की कसौटी देखेंगे हम। 4 की कसौटी में जिस अदद के इकाई और दहाई के मकाम, जिस अदद के इकाई और दहाई के मकाम पर के जो हिंसे होते हैं उनसे बनने वाला जो अदद होता है, इकाई और दहाई के मकाम पर जो अदद दिए हुए होते हैं उनसे जो बनने वाला अदद होता है वो 4 से मुकम्मल अगर तकसीम होता है तो वो 4 की कसौटी लागू होती है। जैसा कि 784 इकाई और दहाई के मकाम पर जो अदाद है उनसे बनने वाला जो एक अदद है, जैसा कि यहाँ 784 में इकाई और दहाई से बनने वाला 84 है, अगर ये 4 से तकसीम होता है पूरा पूरा, अगर ये 4 से तकसीम होता है पूरा पूरा, 4 एका 4, 4 दूनी 8, 4 एका 4 आया, पूरा पूरा तकसीम होता है, मतलब उसको 4 की कसौटी लागू होगी या वो 4 से पूरा पूरा वो अदद तकसीम होगा। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं यहाँ लिख दूँ बड़ा अदद है 73,256, ये 4 की कसौटी में बैठ सकता है क्या? तो सबसे पहले चेक कर लेने का 56 4 से तकसीम करके देखने का, हमको तकसीम करना आता है। 4 एका 4 बचे 1, नीचे लाए 16, 4 चौक 16, आया कि नहीं आया? 14वें नंबर पर से अगर गए हम तो वो तकसीम पूरा पूरा हो जाता है, यानी कि ये अदद 4 से पूरा पूरा तकसीम हो जाता है 73,256, समझे। अगर मैं यहां दे दूं 23,516, तो इतना बड़ा अदद है तो डरने का नहीं। 4 की कसौटी लागू होती है क्या? तो आखिरी में क्या अदद है, इकाई और दहाई से बने 16, 4 चौक 16, यानी ये भी अदद 4 से पूरा पूरा तकसीम हो सकता है, क्योंकि इकाई और दहाई के अदद मिलाने के बाद जो एक अदद बनता है तो वो 16 बनता है और 16 4 की पहाड़ी में आता है। चलेंगे हम 5 की कसौटी पर, तो 5 की कसौटी ऐसी है जिस अदद के जो भी अदद दिया होगा उसके इकाई के मकाम पर 0 या 5 आता हो, 0 या 5 आता हो तो वो अदद 5 से पूरा पूरा तकसीम हो जाता है। हमने देखी जैसा कि 34,540 सिफर आया इकाई के मकाम पर खत्म, ये पूरा पूरा 5 से तकसीम होता है। हमको ये ज़हन में रहना जरूरी है। अगर मैं बोलूँ 695, 695 में इकाई के मकाम पर क्या है, 5 है, यानी ये अदद 5 की कसौटी में बैठना ही बैठना है। ये 695 पूरा तकसीम होता है। कैसे 5 से प्रैक्टिकली हम देखेंगे, 5 5 का 5 बचे 1 बचा नीचे उतारे 5 तिया 15, फिर उतारे ये 5 9 45 आया। ये फायदा है ज़रब तकसीम, जो बड़ी से बड़ी ज़रब बड़ी से बड़ी तकसीम सीखने का, ये हमारे काम आ रहा है एक्चुअल में। इसलिए जमा नफी ज़रब तकसीम पहाड़े मुरब्बे ये तमाम चीज़ें आप यहाँ पर उसकी अहमियत हमको समझती है। चलिए गए, मैंने आपको पता 5 की कसौटी, फिर कोई भी ले लो तुम, कितना भी बड़ा अदद ले लो, 45,96,840, क्या ये अदद 5 से तकसीम पजीर है? हमको कोई हल करके देखने की जरूरत नहीं। इकाई के मकाम पर सिफर है, इसका मतलब वो 5 की कसौटी में बैठना ही बैठना है, 5 से पूरा पूरा तकसीम होता है। 2 के भी बैठता है, ठीक है। 3 के देखने के लिए क्या करेंगे हम, 4 और 5 9 9 9 18 18 और 6 24 24 और 6 32 24 और 6 30 30 और 2 32 32 और 4 36, 32 और 4 36, 36 होता क्या भाई, 3 1 का 3 3 दूनी 6 बैठ गया, खत्म। तो इतना 2 के भी बढ़ रहा, 3 के भी बढ़ रहा, 4 के भी बढ़ रहा और 5 के भी बढ़ रहा, आया नहीं, कितना बड़ा अदद था वो। इसके बाद में हम देखेंगे 5 के बाद में 6 की कसौटी, जिस अदद को 2 और 3 से पूरी पूरी तकसीम होती है वो अदद 6 से पूरा तकसीम होता है। 6 की कसौटी, चलेंगे, जैसा कि जिस अदद के को 2 और 3 से पूरी पूरी तकसीम होती हो, जैसा कि 2 और 3, 2 और 3 दोनों से हाँ पूरी पूरी तकसीम होती है। जैसा कि 534 को हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले देखना पड़ेगा कि ये यानी सीधा सीधा 2 और 3 से तकसीम होती है, मतलब 2 के और 3 के कसौटी में वो बैठता क्या, इकाई के मकाम पर क्या है, इकाई को हल करके देखने का 4 है, 2 की कसौटी में बढ़ गया, 3 के 5 और 3 8, 8 और 4 12, 2 और 3 दोनों से हो रहा, 3 चौक 12, 3 की कसौटी भी लागू होगी, 2 की कसौटी भी लागू होगी, मतलब कि वो 6 की कसौटी उसको पूरी पूरी लागू होती है। वो 2 और 3 इन दो अददों से पूरा पूरा तकसीम होना जरूरी है। जैसा कि अगर मैं बोलूं 6598 ये अदद 6 की कसौटी में होता है क्या, तो सबसे पहले ये हट गया, 8 आ गया, मतलब 2 की भी कसौटी में बैठा। जिस अदद के इकाई के मकाम पर 0 2 4 6 8 में से कोई एक अदद होता है वो पूरा पूरा 2 से हो गया, क्लियर है। 3 से भी होना जरूरी है, 4 और 5 9, 9 9 18, 18 और 2 20, 20 और 6 26, 3 से नहीं हो रहा है 26 क्योंकि तकसीम में आता नहीं है 3 के, इसलिए ये सिर्फ 2 से हो रहा है, यानी ये 6 से 6 की कसौटी में नहीं बढ़ सकता। अगर मैं बोलूँ 796 2 की कसौटी में बढ़ गया, 3 के लिए 9 और 6 15, 15 और 5 20, 20 और 2 22, 3 के नहीं बढ़ रहा, यानी ये अदद 6 की कसौटी में नहीं बढ़ सकता। जो अदद 2 और 3 से पूरा पूरा तकसीम होता है या 2 और 3 की कसौटी में बढ़ जाता है, वो अदद जो है हमारा क्या कहलाता है, 6 की कसौटी में बढ़ जाता है। तो ये बात ज़हन में रखो, जो अदद 2 और 3 से पूरा पूरा तकसीम होता है वो 6 से भी होता है, वो 6 की कसौटी में बढ़ता है। 8 की कसौटी, 7 की नहीं बताई हुई आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप में। चले गए, जिस अदद के सैकड़ा दहाई और इकाई से मिलकर बनने वाले अदद को 8 से पूरी तकसीम होती है, जिस अदद के इकाई दहाई और सैकड़ा से मिलकर जो अदद बनते हैं उसको 8 से पूरी पूरी, याद करो 4 का जो हमने देखे, 4 की जो कसौटी दिखे वैसा, लेकिन यहाँ इकाई दहाई और सैकड़ा इनको मिला के, मिसाल के तौर पर अगर मैं बात करूं 864 को 8 से तकसीम होती है और 5864 को भी, 5864 इसको भी, क्यों 864 जो है इकाई दहाई सैकड़े में है और ये हजार में दिया हुआ अदद इसके इकाई दहाई सैकड़े से मिलकर 864 बन रहा, इसलिए वो भी 8 से तकसीम पजीर है। जैसा कि अगर मैं बोलूं 34,816, 34,816 ये क्या 8 से 8 की कसौटी इसमें बैठ सकती, तो 8 की कसौटी बैठती क्या, इकाई दहाई सैकड़े का अदद देखना पड़ेगा, उससे क्या बन गया 816 बन गया, 816 बन गया, यानी ये 8 से देखना पड़ेगा, 8 एक का 8 0 और यहाँ दो अदद एक साथ लिए, यहाँ 0 लगाए, 8 दूनी 16, ये नीचे 16 उतारे थे, यानी 816 है आखिरी में बने हुआ, इकाई दहाई सैकड़े के अदद से मिलकर बना तो वो तकसीम हो रहा है, मतलब उसको 8 की कसौटी लागू है, समझे। अगर मैं दे दूं यहाँ 45,963, तो 963 जो है इकाई दहाई सैकड़े में है, ये 8 से तकसीम होता क्या देखना पड़ेगा, 8 एक का 8, 9 में से 8 गया 1, नीचे उतारिए 8 दूनी 16, लेकिन 3 बचा, उसको भी अगर मैंने उतारा और आशारिया लगाना पड़ रहा है, पूरा पूरा तकसीम हो रहा क्या, नहीं हो रहा, यानी ये भी 45,963 8 की कसौटी में नहीं बढ़ सकता, समझे। यानी जिस अदद कितना भी हो 54,78,264, क्या ये अदद 8 से पूरा पूरा तकसीम हो सकता है? तो उसके लिए इधर का छोड़ दो, इकाई दहाई सैकड़े में देखो क्या है, इकाई दहाई सैकड़े में 264 है, 8 की कसौटी बढ़ती है, क्या पूछा है, 8 का 8, 8 1 8, 8 3 24 बचे 2, और फिर यहाँ कितने बचे थे 2, 2 अदद एक साथ लिए हमने 264 है ना, तो 8 8 3 24 बैठा पूरा पूरा तकसीम हुआ, यानी 54,78,264 ये 8 से तकसीम पजीर है, 8 की कसौटी में बैठ सकता है। इकाई दहाई और सैकड़े की अदद को देखना है। हमारा है 9 की कसौटी। अब 9 की कसौटी, ओके। अब 9 की कसौटी में क्या है हमारा कि जिस अदद के तमाम हिस्सों की जमा को 9 से पूरी पूरी तकसीम होती हो, जिस अदद के तमाम हिस्सों की जमा 9 से पूरी पूरी तकसीम होती हो, वो अदद जो है क्या होता है, 9 से पूरा पूरा तकसीम हो सकता है या उसको 9 की कसौटी लागू होती है। जैसा कि 900927, इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख, 9,00,927 को जो है देखेंगे हम, तो इनकी पूरे अददों की कितनी जमा हो रही है, 9 और 9 18, 18 और 2 20, 20 और 7 27, 9 तिया 27। जिन अददों के पूरे, जिस कीमत के जो पूरे अददों की जमा जो है 9 से अगर तकसीम होती होंगी तो वो अदद को 9 की कसौटी लग, पूरे अददों की, जैसा कि 54,817, तो पूरे अददों की 7 और 1 8, 8 और 8 16, 16 और 4 20, 20 और 5 25, 9 से 9 के बारे में 25 आता क्या, नहीं आता, यानी उसको 9 की कसौटी लागू हो रही क्या, नहीं हो रही। अगर मैं बोलूँ यहाँ 678 दे दिया, 678 पूरे अददों की जमा 8 और 7 15, 15 और 5 20, 20 और 1 21, 21 9 के बारे में आता क्या, 9 1 9, 9 दूनी 18 नहीं आता, यानी इसको 9 की कसौटी लागू नहीं हो सकती है। चलेगा, नेक्स्ट देखेंगे हम आखिरी 10 की कसौटी। किसकी? सबसे आसान कसौटी 10 की कसौटी। जिस अदद के इकाई के मकाम पर सिफर आता हो, जिस अदद के इकाई के मकाम पर सिफर आता हो उसको 10 की कसौटी लागू होती है। फिर कोई भी रहने दो अदद, 54,56,680, 78,85,270, ऐसा कोई भी रहने दो, जिसके इकाई के मकाम पर, जिस अदद के, जिस कीमत के इकाई के मकाम पर सिफर आ जाए, समझ लेने का उसको 10 की कसौटी लागू है। 2 की, 3 की, 4 की, 5 की, 6 की, 8 की, 9 की और 10 की तमाम कसौटी हमने एक बार रिपीट कर दी है। इजी गोइंग में आपको समझाया मैंने, तो आपको ये जरूर देखना है। अदरवाइज जो मेरे सब्सक्राइबर देख रहे हैं उनको भी अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वो भी जरूर देखें, क्योंकि ये बेसिक कहलाता है और बेसिक से बहुत फायदा होता है हमको आगे चल के टेट के इम्तिहान में भी ऐसी चीज़ें काम आती है। अदरवाइज हमारे जो बच्चे हैं उनको देखना ही देखना है और उसको समझना है फिर से। चलो तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, ऐसे ही वीडियो हम लेकर आएंगे इंशाल्लाह, जैसा हमको वक्त मिला वैसा क्लास के में पढ़ाने के अलावा। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।